हेलो दोस्त, एक अच्छी खबर है rrb ALP technician परीक्षा एक अब्लिक अठारह पर, जिसमें एलपी का प्रोविजनल पैनल आया है, 62 लोगों का नाम है और rrb gorakhpur है। लेकिन इस आरआरबी से एक और रिलेशन है, भावनाएँ हैं और लोगों के दिल की धड़कन रुक जाने वाली न्यूज़ थी। न्यूज़ क्या था तो लोगों ने ऐसा हवा बना दिया था चैनल पे, जिसमें बोला था कि मेन लिस्ट में भी आने वाले कैंडिडेट को नौकरी नहीं मिलेगी, जो करीब पोस्ट है वो नहीं भरा जाएगा, पहला पैनल के बाद दूसरा नहीं होगा। ये चेयरमैन साहब कह रहे हैं, ये वो कह रहे हैं, ये वो कह रहे हैं, कैंडिडेट हंगामा कर रहे हैं। लेकिन आज के डेट में कोई हंग कहने वाला नहीं है और कोई पल पल बदलने वाला भी नहीं है। rrb gorakhpur की बात कर रहा हूँ, कोई नहीं कहेगा कि किसी को पोस्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि rrb gorakhpur ने सारा पैनल लगभग लगभग दे दिया है कुछ पोस्टों को छोड़ के। तो कुछ लोगों का ये भी क्वेरी आता है कि मेरा आरआरबी अहमदाबाद में वेटिंग लिस्ट में था एडीआई में, और वहाँ पे मेरा जॉब नहीं मिल रहा है, गोरखपुर से यहाँ ट्रांसफ़र किया गया है। तो दोस्त, रेलवे की पॉलिसी इतनी आसान नहीं होती जितना आप समझ सकते हैं। वेटिंग की तो बात ही नहीं करते, वेटिंग तो कोई अधिकार नहीं जता सकता, ऐसा आरआरबी कहता है। वेटिंग इसलिए बनाते हैं कि सब लोगों को एडजस्ट किया जाए जो मेन लिस्ट में खाली है। और हम तो कहते हैं कि वेटिंग लिस्ट एएलपी की तो हमेशा आपकी एक संभावना बनी हुई है, क्योंकि अभी नई वैकेंसी आएगी, परीक्षा होगा, एग्जाम होगा, तब तक आपके लिए कुछ ना कुछ पॉसिबिलिटी रहती है आगे के लिए। टेक्नीशियन में भी रहता है लेकिन उसकी पॉसिबिलिटी कम होती है। तो यहाँ पे हम गोरखपुर के पैनल पे चलेंगे, बोर्ड आपकी वेबसाइट के रूप में। तो यहाँ पे हमें दिखेगा provisional panel for ALP technician वाले में, जिसमें एलपी की पैनल है। इसको ओपन करेंगे तो आपके पास आएगा, थोड़ा एक डिटेल के रूप में आएगा एक लेटर, जिसको आप इस लेटर को देखेंगे जो आज ही की डेट में जारी हुआ है वेबसाइट पे, जिसको आज कह सकते हैं 20 तारीख है, तो यहाँ पे उन्नीस एक इक्कीस के नाम से है, जिसमें सारी कहानी लिखी हुई है कि इतनी इतनी डेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जामिनेशन में जो फिट हुए हैं उनको यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट रेलवे गोरखपुर द्वारा आगे की कार्रवाई के लिए पैनल जारी करती है। लेकिन इसके नीचे एक चीज़ और पढ़ेंगे जो एडिशनल लिखा हुआ है वीडियो के थोड़े आगे पार्ट वाले में। कुछ लोगों का कमेंट बार बार आता है कि मेरा डिप्लोमा डिग्री फिर से वेरिफिकेशन होगा क्या, तो जनरली नहीं होता, ये फॉर्मेट होता है रेलवे को, उसी में डालते जाते हैं, जनरली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होता। कुछ लोगों का यही आता है कि यहाँ भी फिर से मेडिकल होगा क्या, जब हम इतनी दिन डेट हो जाती है, तो ऐसा कोई रूल नहीं है, लेकिन रेलवे कहता है कि जब ज़रूरत पड़ेगा तब मेडिकल करूँगा। जनरली आपकी मेडिकल होती नहीं है, लेकिन रूल में तो रहता है कि जब ज़रूरत पड़ेगी, जितनी बार ज़रूरत पड़ेगी आपका मेडिकल होगा। इवन हम आप जॉब में भी आ जाते हैं तो फाइव ईयर में एक बार मेडिकल होती है, और एलपी का तो जब जब प्रमोशन होगा या चेंज होगा तब तब आपकी मेडिकल होगी, उसकी बात करते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे टोटल सौभाग्यशाली लोग यहाँ पे हैं जिनकी रोल नंबर इधर से दर्शाया हुआ है और रोल नंबर दर्शाते दर्शाते आप देख सकते हैं 62 लोगों का यहाँ पे नाम है। इसमें अलग-अलग कम्युनिटी के भी हो सकते हैं और अलग-अलग कैटेगरी का भी, क्योंकि पहले वाला डिजिट रोल नंबर अलग-अलग सबका है। देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, पहले डिजिट 12 से 23 से 38 से, तो 62 लोग का यहाँ कैंडिडेट है। उसके बाद बोला गया है ये प्रोविजनल पैनल है, इसकी बारे में हमें ज़्यादा कोई भी अधिकार है वो आरआरबी के पास रहेगा। कुछ भी चेंज करना होगा, कैंसिल करना होगा, टाइपिंग एरर होगा उसको भी सुधार करने का। लेकिन यहाँ से लास्ट वाले लाइन में हम आएंगे, जो हमने बात किया था कि लास्ट में लिखेंगे, सिंस द नंबर और place of vacancy are still up under consideration. इसी की बात हो रही थी जो शुरुआत में हमने वीडियो में बात किया था कि बोला गया था कि rrb gorakhpur में ऑफिशियल नोटिस आया था कि हमारे पास इतनी वैकेंसी नहीं है, डिवीजन बोला था जितनी आरआरबी ने किसमें वैकेंसी ले लिया है उस वैकेंसी को कहाँ फिल करेगा, यही लोगों का सवाल था। और आरआरबी के चेयरमैन गोरखपुर के बोले हैं कि अब तुम लोगों को जॉब नहीं मिलेगा, ऐसा लोगों का कहना था। हालांकि आज का डेट है जिसमें सभी को पैनल दे दिया गया है, अब कोई नहीं कहेगा कि किसी को जॉब नहीं मिलेगा। हाँ, ये बात है कि बहुत देरी हो गया सारी चीज़ें में, प्रोसेस में, वो सब आरआरबी में हुआ और गोरखपुर में तो कुछ एक्स्ट्रा ही हुआ है और अभी भी चल रहा है ट्रेनिंग वगैरह का डिले में। अब यहाँ पे कह रहा है कि अगर इसकी जब तक क्लियर नहीं होगा आगे के प्रोसेस और पोस्टिंग के बारे में हम बात नहीं करेंगे, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। डायरेक्ट मैं इसका मीनिंग नहीं बता रहा हूँ, लेकिन ऐसा लिखा हुआ है कि पोस्टिंग वगैरह जब क्लियर हो जाएगी कंडीशन तब प्रोसेस रिव्यू के बाद आपकी किया जाएगा। तो ये था डिटेल जिसमें आप कह सकते हैं rrb gorakhpur में भी खुशखबरी के रूप में लोगों के 62 लोगों को एएलपी में फिर से पैनल जारी हुआ है। और ये मैं कहता हूँ अंतिम पैनल नहीं है, अभी भी।